नमस्कार मित्रों, उगम लेज़र के प्रशिक्षण वीडियो में फिर से एक बार आपका स्वागत है। आज हम सपोर्टिंग फाइल फॉर्मेट पे बात करेंगे। जनरली हमारे कस्टमर के पास CDR फाइल होता है, जो कि कोरल का एक फॉर्मेट है, और machine DXF and PLT को सपोर्ट करता है। तो आपको CDR से DXF या PLT कैसे कन्वर्ट करना है ये हम आज सिखाएंगे। सबसे पहले आपके कंप्यूटर में कोरल होना ज़रूरी है। ये मशीन वाले कंप्यूटर में पॉसिबल नहीं है, आपको एडिशनल दूसरे कंप्यूटर पे कोरल का कोई भी वर्जन होना ज़रूरी है और लेटेस्ट वन है तो बेटर है। सबसे पहले आप अपने फाइल को कोरल में खोलिए। जैसे कि मेरे पास ये लोगोज़ है और मेरे कंप्यूटर में Corel Draw X seven install है, तो ये कोरल ड्रॉ में खुलेगा। ये मेरा डिज़ाइन है, मेरे डिज़ाइनर ने मुझे प्रोवाइड किया है। अब इसको मुझे है ना बॉर्डर लाइन में कन्वर्ट करना है, तो ये जो कॉर्नर पे क्रॉस, पहले मुझे डिज़ाइन को सिलेक्ट करना होगा, फिर ये जो कॉर्नर पे क्रॉस दिया गया है, ये मैंने डिज़ाइन को सिलेक्ट किया और जो कॉर्नर पे क्रॉस है उनको क्लिक मारा, नीचे ब्लैक पे राइट क्लिक किया, तो मेरा डिज़ाइन है ना बॉर्डर लाइन में कन्वर्ट हो जाएगा। अब मुझे इसको सेवेज करना है और यहाँ पे मुझे ऑप्शन मिलेंगे, उसमें मैंने DXF को सिलेक्ट किया और मैं फ़ाइल का नाम भी दे सकता हूँ जो कि कन्वर्ट होगा उस न्यू फाइल में। ये मैंने फ़ाइल का नया नाम दे दिया, आसानी से ढूंढ पाऊँ इसलिए मैंने पीछे DXF लिखा, मैंने सेव कर लिया। इस सारे मेरे डायमेंशन mm में होंगे इसलिए मैंने वो सिलेक्शन किया और ओके कर दिया। अब कोरल को बंद कर दिया। जो मुझे नीचे DXF करके फ़ाइल मिला, ये हमारे लेज़र मार्किंग में इंपोर्ट कर सकते हैं।